हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sansCARi sumit। एक साल हो चुका है triber को लॉन्च हुए और एक साल होने के बाद या कुछ टाइम बीतने के बाद जो दिक्कतें आती हैं वो आनी शुरू हो गई हैं। उनमें से एक क्या है और वो सबको आएगी आएगी, किसी को अभी तो किसी को कुछ टाइम बाद आएगी, वो है जो की कार्ड है या किसी भी तरह का remote वाली जो हमारी चाबी है उसके अंदर जो battery होती है वो replace करने का जो समय आ जाता है, battery लो वाली प्रॉब्लम वो सबके सामने अब आने लगी है। मैंने जो हमारी आर एक्स जेड है, मतलब जो की कार्ड है हमारा स्मार्ट की कार्ड, उसको कैसे open करना है, कैसे battery replace करनी है वो तो मैं बता चुका हूँ। लेकिन बहुत से लोग हैं मेरी तरह R X T and R X L वाले जिनके पास नॉर्मल की है। नॉर्मल की कौन सी है? ये वाली, ये वाली की है नॉर्मल की, बटन वाली। इसको कैसे खोलना है, कौन सी battery है इस पैर में हमें रखनी है नहीं है, मतलब कौन सा मॉडल है, वेरिएंट है, किस किस तरह से open होगी लॉक बिना तोड़े, तो वो सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर कर दूंगा। करते हैं स्टार्ट। इस तरह की चाबी हमें मिलती है जो भी हमारी मोस्टली रेनो की कार्स हैं उनके साथ, और ख़ासकर स्पेशली मैं जो बात कर रहा हूँ वो triber की कर रहा हूँ। rxt है और rxl है, उनके साथ हमें यही चाबी मिलती है। ये दो अनलॉक का और ये लॉक का बटन है। अब ये भी क्योंकि भाई remote key है तो ऑब्वियस सी बात है battery इसके अंदर भी है, और टाइम जैसे हो ही गया एक साल तो इसको चेंज करने का भी टाइम आ गया है। कुछ लोगों की जो सिम्टम है वो यही होते हैं कि रेंज कम हो जाती है, कभी-कभी पहली दूसरी बार में ये ऑपरेट नहीं करेगी, जो सिम्टम्स हैं वो ये हैं। कभी-कभी ऑपरेट करना बंद कर देगी, कुछ टाइम में अपने आप ही चलने लग पड़ेगी। तो इस तरह की अगर दिक्कतें आ रही हैं that means कि जो टाइम है वो आ चुका है इसको replace करने का। आप कैसे करेंगे उसके लिए अब ये हमने जो रिंग है उसे रख दिया एक तरफ, और ये बची है हमारी जो की है ये। अब इसको खोलना कैसे है, इसको खोलने की जो जगह है वो यहाँ दे रखी है, ये देखो इस जगह। और इसको खोलना कैसे है कि बिल्कुल सही तरीके से खुल जाए, तो आपको किसी भी तरह का एक वो लेना है टूल टाइप का कि जो इसको डैमेज भी ना करे और इजीली खोल दे। अब मैं जो यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, ये देखो ये चम्मच है मेरे पास, इसका कॉर्नर मैं यूज़ कर रहा हूँ। देखो कितनी आसानी से यहाँ से ऐसे प्रेशर लगाना है आपको और कितनी आसानी से खोल देगा। ये देखो, ये देखो कितना ईजीली यहाँ से खुल गया। इसको इस तरह से हम ऐसे करके निकाल लेंगे। अब जो ऊपर वाला पार्ट है उसी में ये लगा हुआ है हमारा जो की है ये लगी हुई है। और जो मेन चीज़ है वो आप देखिए ये है, ये होता है हमारा सेंसर और ये इस जगह लग जाता है। और जो battery है वो ये है, ये यहाँ पर इसके ऊपर एक जेल जैसा भी लगा होता है, ये देखिए, जूम हो जाए, जूम हो जाए, यहाँ पर ये देखो ये जेल जैसा लगा हुआ है। ये इसीलिए लगा होता है कि ये जो पॉइंट्स हैं इसके, ये इजीली इसको टच करते रहें और किसी भी तरह से मॉइस्चर वगैरह आके या कुछ भी इससे जो पॉइंट है वो हमारा छूट ना जाए या जो करंट है वो कम ना हो जाए आना, इजीली करंट वगैरह आता रहे। तो ये हमारा पार्ट जो है वो अलग हो गया है।
इसको रखते हैं हम एक तरफ, और ये जो battery है इसको हम, जैसे मैंने स्पून से वो करा था, और इसको इस तरह से ऊपर को निकाल लेना है, बस सिंपल है। ये इसमें इस तरह की battery है। ये देखो सिम्टम क्या है, मैंने आपको बताया। सिम्टम वही है कि अगर आपकी जो नॉर्मली चलती थी वो चलनी बंद हो जाए, कम हो जाए, पावर कभी-कभी चल रही है कभी-कभी नहीं चल रही, वो चीज़ होती है, तो वो चीज़ सिम्टम है उसका कि आपकी battery जो है वीक हो गई है। ये देखो इसमें पैनासोनिक की डली आई है C R two zero three two, तीन वोल्ट की battery है और मेड इन इंडोनेशिया है ये वाली। तो आप इसको स्पेयर में भी लेकर रख सकते हैं अपने घर में, अगर आपका टाइम हो चुका है, मतलब एक साल करीब हो चुका है, एक दो battery लेकर रख लो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। ज़्यादा महंगी भी नहीं आती, कंपनी से लोगे तो I think डेढ़ सौ रुपये की है ये, वन फिफ्टी रुपीज़ की। बाहर से आपको चालीस रुपये पचास रुपये जैसे सही लगे वैसे मिल जाएगी, तो लेके रख सकते हो आप ये। और इसको ही फिर हमें यहाँ पर, और दोबारा आप लगाते हो तो पेस्ट की वैसे ज़रूरत नहीं है, जैसे आप ये सोचो कि भाई पेस्ट लगाना है या नहीं, एक बार जब कंपनी से आया तो ठीक है, लेकिन दोबारा जब लगाते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको फिर इसी तरह से ऐसे लगाना है, इसको दबा देना है यहाँ पर, ये देखो लॉक हो जाएगा यहाँ। और फिर इसको ऊपर इसके रखना है, इसको ऐसे मत करना, नहीं तो ये कीपैड जो है नीचे का वो भी निकल जाएगा। और ये बहुत ही ज़्यादा डेलिकेट पार्ट है, तो इनको ज़्यादा हमें छेड़ा-छाड़ी करनी नहीं है। और इसको यहाँ पर रख के ये देखो, और यहाँ से ये दबाया और फिर उसके बाद यहाँ से ये दबा दिया। ये देखो पूरी की पूरी हमारी लॉक हो गई है। तो इस तरह से जो है हम जो battery है उसको चेंज कर सकते हैं, replace कर सकते हैं। और एक और बार इसको कार के पास ले जाके टेस्ट कर लेना कि चल रही है या नहीं। ऑब्वियसली बात है चलेगी जब battery replace हो गई है। तो ये था इस वीडियो में, मैंने सोचा एक छोटी सी चीज़ है, ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं है, लेकिन फिर भी काम अब आने वाली है सब लोगों के, कैसे कैसे, क्योंकि कई लोग हैं, हो सकता है इसको कहाँ से खोलें, या मार्क तो दिया हुआ है लेकिन इसको भी खोलने में टूट सकता है, ये यहाँ से निशान पड़ सकता है, तो इसको ध्यान से खोलना। अब जैसे मैंने, मैंने तो चम्मच का यूज़ करा, आप किसी भी तरह का कुछ यूज़ कर सकते हो, बस अंदर ज़्यादा प्रेशर मत डालना और इसको जितना पार्ट हो सके अंदर डाल के ट्विस्ट करना हल्का सा, तो ये ऑटोमेटिकली बाहर को खुलाएगा। तो ये था इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कर लेना sansCARi sumit चैनल को। जय हिंद।